हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल LWT जॉप में महात्मा गांधी रोजगार गारंटी स्कीम के तहत सबसे बड़ी सीधी भरती परिक्षा इंटर्व्यू नहीं सीधे सेलेक्शन ब्लॉग संसाधन अधिकारी के लिए ब्लॉग संसाधन अधिकारी जिलेको आवंटित ब्लॉग व्यक्तियों की संक्या 100 रहने वाली है आयू इसमें 21 से 64 वर्स अधिक्तम रखी गई है अंतिम तिती जो है आवेदन करने की 30 जुलाई रहेगी इसमें जो है ग्रेजवेट पास स्टूडेंट साथ में जो है कम्प्यूटर का जो डिप्लोमा है रसी आई टी यदि आपने किया है तो बिल्कुल आप यहां पर अपलाए कर सकते हैं तो अफिशिल वेबसाइट पर चलते हैं सबसे पहले गौर्मेंट ऑफ राजिस्थान डिस्टिक जैपूर से वेकेंसी का नया नोटिविकेशन सेवाओं के लिए मुख्य सर्तों का सारंस इसमें जो है जिले को आवंटित ब्लॉक्स अंसादन व्यक्तियों की संख्या रखी गई है 100 ठीक है मान दे जो है इसमें सैलरी जो है 500 रुपीज प्रति व्यक्ति प्रति दिवस हर दिन जो है वो 500 रुपे इसमें सामाजिक अंकेशन अविदी के अनुसार दिये जाएंगे सैक्षने की योगेता केवल इसना तक किसी भी सब्जक्ट से आर्ट्स, कॉमर्स, साइन्स, प्रे सैक्षन की योगेता, सूचना प्रोध्योगी की या कंप्यूटर कारे में दक्षता, एवम आरके सील द्वारा जो है आरे सी आईटी, ठीक है आयू जो है इसमें अंतिम तिथी पर आयू जो है वो 64 वर्ज, 21 से 64 वर्ज तक के कैनिरेट इसमें आविदन कर सकते हैं, लास्ट डेट 30 जुलाई 2024 रहेगी तो आपके पास 10 दिन है, यदि आप आविदन करना चाहेंगे, ऑनलाइन ही जो है एप्लिकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा आविदन के लिए दिसा निर्देश दिये गई है इसमें समस्त वांचित सूचनाए आवश्यक रूप से अंकित करनी होगी एप्लिकेशन फॉर्म में ऑनलाइन आविदन भढ़ने से पहले संबंदित जिला कारले जैपूर की ओफिशल वेबसाइट जहां से मैंने आप लोगों को ये नोटिफिकेशन दिखा रही हूँ इस पर उपलब्द विश्रित विग्यप्ति जो की फाइफ पेजिस की है अन्य आदेशों दिशा निर्देशों को ध्यान पूर्वर रखते हुए आविदन करना है ठीक है और पूरा जो है आप लोगों को एप्लिकेशन फॉर्म सही सही फिल करना होगा नहीं अपून भढ अब्र बड़ने पर जो है आविदक का आविदन पत्र रद किया जासकता है तो यहां बहुत सारे candidates जो है फोर्म अप्लाइ करते हैं लेकिन आवेदन में जैसे ही तुरोटी होती है तो निरस्त हो जाता है ओनलाइन आवेदन पत्र भढ़ने के बाद आवेदन एवं आवेदन सुलक की फोटो प्रती इमेल पर प्रेशित करनी है आवेदक द्वारा ओनलाइन भिजवाये जाने वाले आविदन पत्र, सलगन सहित, स्केन कर यानि application form और जितने भी आपकी document की photocopy है PDF फाइल बना कर आप लोगों को जो की फाइल 5 MB से ज़्यादा न हो ठीक है बस यही चीज़े द्यान में रखनी है और आप लोगों को mail करना है, परिक्षा सुलक यहाँ पर मात्र 100 रुपे है SS AAT के State Bank of India सचिवाले साखा के खाता संख्या इसमें डारेक्टर SS AAT के नाम से जमा कराएं इसकी photo प्रती जो है आविदन पत्र के साथ email पर आप लोगों को लगानी है ठीक है, अनसूचिज जाती अनसूचिज जन जाती वैसे मात्र 100 रुपे ही है जर्नल OBC की 100 रुपे है पात्रता आयू सेक्षण के योग्यता अन्य सर्ते हैं, ये सारे आप लोगों को बता दी है पुरोज और महलावर्ग के लिए सनातक या समकक्ष परिक्षा उतीन हो RS CIT का या अन्य माननेता प्राप्त संस्थाओं से सूचना प्रद्योग की कंप्यूटर संबंदी अन्य उप्युक्त डिप्लोमा डिग्री प्रमाण पत्र प्रस्तूत किया जाना निवार्य होगा अगर आपने RS CIT नहीं किया है, कोई भी कंप्यूटर डिप्लोमा डिग्री किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं आविदन जो है Civil Society से होना चाहिए आप आविदन बिल्कुल कर सकते हैं वो आविदन नहीं कर सकते जो की राज्य करमचारी है ठीक है यह आविदन नहीं कर सकते लेकिन जो रिटाइड राज्य की करमचारी है वो आविदन कर पाएंगे तो इध्यान में रखना है कोई भी जो है महला पूरस आविदन कर सकते हैं सना तक सात्मा RSCIT या कंप्यूटर का कोई भी डिग्री डिप्लोमा लिकित परिक्षा आयोजित ना करने की स्थिती में सभी पदों के नियूंतम सेक्षन की योगजिता वाली परिक्षा में प्रापतांकों के प्रतिशत उच्चितम प्रैस सेक्षन की योगजिता वाली परिक्षा में प्रापतांकों के प्रतिशत का उसत निकाल कर जो है merit list तैयार होगी अभी परिक्षा फिलाल नहीं है कोई interview नहीं है ठीक है तो जो भी higher qualification रहेगी आपकी वो सबी marks जो हैं जोड़े जाएंगे merit list बनेगी 16 जुलाई से लेकर 30 जुलाई 12 बजे तक आप लोग जो है form fill कर सकते हैं बस यहीं तक है यह पूरा यह जो है यह रहा आविदन पत्र का प्रारूप इसी में नीचे दिया हुआ है ठीक है यह पूरा जो है notification रहा इसमें जो है आप लोगों को एक बात ध्यान में रखनी है सबसे उपर ही लिखा है भारस सरकार एवं राजिस्तान सरकार के दिसा निर्देश या अनमोधन के अनुसार समविदा मान दे पर सर्तों पर एक वर्ष के लिए चैन हे तू तो यह जो है एक वर्ष के लिए जो है चैन किया जा रहा है ठीक है फिलाल एक वर्ष के लिए किया जा रहा है इसके बाद जो है इसमें जो है आगे कितना बढ़ाते हैं तो ये notification में नहीं लिखा है मुझे आप लोगों को जो है जैसे ही विज्ञापन जारी होता है सुषना देनी होती है जो भी विद्यार्थी जो भी कैडिरेट इसमें फॉर्म अप्लाइ करने के इच्छों है ओफिशल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मिलेंगे नेक्ट वीडियो में थैंक यू